नवस्कार दोस्तों मेरा नाम नरेंदर चौधरी है ग्रीन उत्म बायो टेक प्राइवेट लिम्टेड कंपनी से हूं आज हम आपको एक साल तीन महीने का बाग दिखाने जा रहा है जो के शोनी पस सहर में लगा हुआ है हम आप स्वे किसान की बार डारेक्ट कराएंगे उसस तो यह बाग है एक साल एक साल बारे महीने का बाग है इस समय फूल विक्री हो रही है फूल भी आ रहा है हर वक्ति इस पर बारोमासी फूड रहता है इसका साइज 25 ग्राम से लिए कि 30 ग्राम का साइज है दोस्तों आपको यह यहां के जो किसान है हम यह विजिन से बात कराते हैं नमस्का सार पहस्का सार कैसे हो ठीक है आपका क्या नाम है महंदर खटरी जी आपने कब बाग लगाया था यह यह गाजी एक साल दो महीने का बहुत अच्छा तो सर आप बाग से संतुष्ट है आपने जब जे बाग लगाया तो आप विक्री कर रहे हो कि अभी नहीं की आप विक्री देखो जी जब यह लगाया था दो तिन बिन्ने के बाद इसने फल लगना चालू हो गया था और फिर आमने तोड़ा भी इसमें से माल पाया खूब पाया कितना एवरेज आगया होग अब यह थोड़े साइस में जान बनी है और यह पूरा अपने रूप पे आया है फूल है पूरा और इसमें आने वाले टैम में मैं लगता है कम से कम 15 kg निम्बू एक पेटे पर लगना चाहिए बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपने कितना बाग लगाया यह पांच भी दोस्तों आप इस वाग से पूरी तरह से संतुष्ट बहुत बढ़ी आजी वह बहुत बहुत धनवास सब्सक्रिया बहुत वड़ी है फिर उसके बाब जोदिनों ने बहुत अच्छी मेहनत की है उसके बाग रजील टे है जहां पर आपके सामने फिल्ड में इस समय फूल भी लग रहा है फल भी लग रहा है गुच्छों में नीबू आता है तो मेरी दोस्तों से चाहूंगा कि सभी ज्यादा से ज्यादा नीबू की पैदावार करें एक एकड़ से आप तीन साल बाद कम से कम तीन साल होंगी तो आप चार से लेगे पांच लाग छे लाग रुपे आप कमा सकती हो नीबू की खेती बहुत बढ़ी है बेनिफिट की खेती है तो दोस्तों सभी से हजोर के उजारिस है कि नीबू की खेती करें अच्छी कमाई करें अच्छा किसानों का सुरूत है जै हिन्द